उत्तर प्रदेश के जनपल मुरादबाद के कुंदर की इलाके में सैक्ड़ ग्रामीन बिजली विभाग की घोर लापरवाही का खामियाजा पिछले एक हफ्ते से भोगतने को मजबूर हैं ग्रामीन गर्मी की वज़े से और बड़साथ की वज़ा से बिजली ना होने के कारण बहुत ज्यादा परिशान हैं मरदबाद के कुंदर की विधानसवाद छेतर का जेतिया फिरोसपुर आज 2020 में भी पिछले एक हफ्ते से अंधेरे में डूबा हुआ है प्रदेश की योगी सरकार की विजली को लेकर बहुत सारी योजनाय चल रही हैं लेकिन वो सब जेतिया फिरोसपुर पहुँचने के पूर भी दम तोड़ रही हैं जोलाई के महीने में भीशल गर्मी और बरसात के चलते गिरामीनों के परिशानिया और बढ़ गई हैं गिरामीनों के अनुसाद छेतर जई कुछ सुनने को तयार नहीं है जबकि उसके गाउं में लगा बिजली का ट्रांसफार्मर एक हफ्ते से फुकपड़ा है इस्तानी इस्तापर कई बार शिकायत करने के बाद भी इस्तिती जसकी तस बनी हुई है हद तो उस समय हो जाती है जब मुखे मंतरी पोटल पर रजिस्टर शिकायत करने के बाद भी कोई सुनने वाला नहीं है आज अपने बीच मीडिया की मोजूदगी देख जरूर गिरामीनों के चेहरों पर कुछ खुशी की उम्मीद दिखाई दी तो उन्होंने बिजली ना होने की बात कहते वे अपना दर्द बया कर दिया गिरामीनों के अनुसार इस ट्रांसफार्मर के फोकने से लगभग तीन सो परिवार आहत हैं वो मीडिया के मादम से बिजली विभाग के उच अधिकारियों से नियाय के गुहार लगा रहे हैं अब अधिकारियों से सिकायत की गई टोल फी नंबर पर कंप्लेंटे की गई लेकिन कोई भी संतोज जनक ना तो जवाब मिला है वन्हों किसी अधिकाई नहीं आकर देखा है जईसाब से बात हुई तो वो 15-20 दिन के लिए का 15-20 दिन तक हैं इसको बदनने के लिए कब सख पंदर देना कल से और पंदर दिन आगे के मांग रहे हैं